हेलो प्रेंड्स कैसे हो आप सब आई होप आप सब अच्छे होंगे स्वागत है हमारे चैनल करल मी क्रेशी में सो फ्रेंड्स आज हम एक नई वीडियो लेकर आए हैं जिसके अंदर मैं आपको फाइव ऐसे तरीके बताऊंगी जिसके दवारा आप अपनी टायटनेस को मैनेज कर सकते हैं यानि की तकान को प्रेगनेंसी के टाइम पर तकान होना एक आम बात होती है क्योंकि उस टाइम पर तो हम किस तरीके से अपनी थकान को दूर कर सकते हैं तो चलिए मैं आपको गजो की ऐसे तरीके बताऊंगी जिनके द्वाराँ आप अपनी थकान को दूर कर सकते हैं वह बिलकूल मैडीशन सबसे पहले हैं अपने श्रीर की मालिस कीजिए जैसे कि आप सोने से पहले अपने पैरों की और जैसे की हातों की और चाहे हो सके तपुल बोडी की अच्छे से मसाज कीजिए इसे क्या होगा आपकी बोडी है जो कि वह रिलेक्स फिल करेगी और आपकी तकान है जो कि वह भी और इसके बाद next है आप consume कीजिए fresh fruit और vegetable क्योंकि आगर आपकी diet अच्छी होगी तो आपके श्रीर को भी तकान से लड़ने में help मिलेगी और diet से आपके जैसे की जो nutrition होगे वो भी आपके body को मिलेंगे और आपके baby को भी मिलेंगे दिससे आपका baby है जो की वो healthy और स्वस्थ होगा और इसके बाद आते हैं next हम किस तरीके से अपनी ठाकान को है जो की वो दूर कर सकते हैं सो फ्रेंड्स हमें अपने जैसे की जो water होता है उसको as a friend बनाना चाहिए और छोटे छोटी जैसे की थोड़ी थोड़ी amount में धीरे धीरे है जो की वो पानी पीते रहना चाहिए क्योंकि pregnancy के time पर हमारी जो body होती है वो dehydrated हो जाती है और इसलिए हमें पानी की ज्यादा सक्त जरूरत पड़ती है ताकि हमारी body है जो की वो hydrate रहे और अगर हमारे शीर में पानी की प्रियाप्त मातरा होगी तो हम और भी ज्यादा active रहेंगे तो और क्या हो सकते हैं जिसके दवारा हम अपनी तकान को दूर कर सकते हैं जैसे कि हमें रात को proper नींद लेनी चाहिए और क्योंकि pregnancy के time पर एक अच्छी नींद लेना मुश्किल होता है तो ऐसे में आप जैसे कि अपनी पायरों की अच्छी से मालिश कीजिए और अपना ज आता है कि हमें अपने जैसे की दिन चरिया में हलके पुलकी एक्ससाइज या व्याम है जो कि वह जरूर करने चाहिए ताकि हम थोड़े से एक्टिव बने रहें और सबसे इंपोर्टेंट है जैसे कि आप जो भी दिन के अंदर काम करते हैं तो उसके पीच बीच में अब पर बहुत करा है। زगें आपको थीक लगता है जिससे आपकी आपको रखराखी होती है उस तरीके से आप अपनी थोड़े तोड़े देर बाद है जो कि र δायक्स करते रहें अगर आपकी य़्योंद होगी तो आपको तुकान नहीं होगी और आप एच टीव बने रह तो आगे आने वाली और भी जाद है जैसे कि बेबी हो जाएगा उसके बाद तो बढ़ने ही वाली होती है तो इसलिए आप जो कि अभी से मैंनेज कीजिए ताकि आगे आपको कोई भी प्रॉब्लम ना है आज के लिए इतना ही आई होप आपको मेरी वीडियो हेल्पुल लगी होगी और जो भी मैने तकान करने के जो की तरीके बताए हैं आप भी इनको फॉलो कीजिए और आप भी अपनी बोडी को रिलैक्स कीजिए आज के लिए तना